Welcome to all, स्वागत आप सभी का R S sir YouTube channel पे और हम आ चुके हैं अभी लाइव। जय हिंद, नमस्ते, welcome, good morning. कैसी है मेरी आर्मी? फुल एनर्जी, फुल जोश के साथ में Capacitance का गर्दा उड़ाने के लिए, एंड गेम करने के लिए विथ प्रैक्टिस सेशन, कॉन्सेप्ट और लास्ट में जबरदस्त वाला प्रैक्टिस, पूरा चैप्टर का प्रैक्टिस आज हम इस क्लास में करने वाले हैं। तो फुल एनर्जी, फुल जोश के साथ में एक बार मेरे शेरों की एंट्री हो जाए। जय हिंद कमेंट में लिख दें प्रत्येक बच्चा जो अपने को फ्यूचर का सोल्जर समझता है, और लाइक बटन पे अपना प्रेजेंट लगा दो, पेपर पेन निकाल लो, रफ कॉपी निकाल लो, इधर का उधर स्कैन होगा, प्रत्येक वर्ड, प्रत्येक कॉन्सेप्ट, प्रत्येक क्वेश्चन कॉपी निकाल के बैठ जाओ। फटाफट से क्लास को स्टार्ट करता हूं। आज हमने ये बड़ी क्लास होगी हमारी, कम से कम डेढ़ से दो घंटे का ये क्लास आपका चलेगा, दो घंटे तक जा सकता है, बारह बजे तक मेरे पास टाइम है, जितना भी क्लास होगा उसका आगे लेके जाएंगे। तो ये क्लास हमारा रहेगा दस बजे आपकी क्लास है, कॉन्सेप्ट भी होगा, प्रैक्टिस भी होगा, पूरे चैप्टर का प्रैक्टिस होगा। आज लास्ट में पूरा चैप्टर का प्रैक्टिस कराऊंगा और टॉपिक वाइज प्रैक्टिस का जो डाउट आपका था वह सॉर्ट आउट हो जाएगा। एग्जाम से पहले Capacitance को फिर से खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस बात की गारंटी मैं देता हूं, कॉन्सेप्ट अगर आप क्लियर कर रहे हैं तो ठीक है। चलिए तो क्लास को स्टार्ट करूं बेटा। एक पोल मैंने किया हुआ है और उसमें सत्तानवे परसेंट मेरे सोल्जर्स मेरे साथ कंधे से कंधा मिला के चल रहे हैं और कह रहे हैं कि सर फुल सपोर्ट है, क्लास को शेयर कर देंगे। एक बार उस पोल पे पोल करके बताना अगर आप क्लास को शेयर कर रहे हैं, अगर आप फुल सपोर्ट के लिए आ रहे हैं टीम के साथ में, एक बार पोल पे यस करो और क्लास को शेयर करके आओ। मैं क्लास का इंट्रोडक्शन आपको देता हूं। अगर आपने मुझे अनअकैडमी पे फॉलो नहीं किया है तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पे ओपन करके इस प्रोफाइल पे डिफेंस कैटेगरी में मुझे फॉलो कर सकते हैं। जैसे ही आप मुझे फॉलो करेंगे आपको हमारी फ्री स्पेशल क्लास सुबह आठ बज के पाँच मिनट पे होती है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप प्लस का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए कैटेगरी सेलेक्ट करें, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करिए, थ्री मंथ, सिक्स मंथ या ट्वेल्व मंथ सेलेक्ट करने के बाद आप हमारा कोड यूज कर सकते हैं RSSIRLIVE capital letter में, then टेन परसेंट ऑफ होगा और उसी प्राइस रेंज में बाकी सारे एजुकेटर से भी आप पढ़ सकते हैं। ये हमारा Telegram चैनल है, Telegram चैनल जरूर से ज्वाइन करके रखिए ताकि कोई भी क्लास का अपडेट, लिंक्स, इंफॉर्मेशन आपका मिस नहीं हो। इस बात को अपने दिल दिमाग में बिठा के रखना है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करें पूरी की पूरी एनर्जी के साथ में। क्लास को शेयर कर दिया बेटा प्रत्येक बच्चा, प्रत्येक बच्चा जिसने भी यस, प्रत्येक बच्चा जिसने भी हाँ, फटाफट से एक बार क्लास को शेयर कर दो।
क्या बात है, जल्दी से एक बार क्लास को शेयर करके आओ बेटा फटाफट से। शाबाश, क्या बात है, <laughs> बहुत बढ़िया, शाबाश, जबरदस्त जबरदस्त बेटा। जल्दी से एक बार क्लास को शेयर करके आओ, क्लास को स्टार्ट करते हैं। और बेटा रफ कॉपी निकाल लेना, क्योंकि आज घमासान होगा कॉन्सेप्ट का भी और प्रैक्टिस का भी। पूरी एनर्जी के साथ अपने आप को कनेक्ट करके रखना है शुरू से लेके लास्ट तक। और मैं एक बात बोल रहा हूं, एग्जाम तक आपको Capacitance को रिवाइज करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि इतने कॉन्सेप्ट आपको करवा दिए जाएंगे। एग्जाम से पहले एक बार रिवीजन कर लेना, अपना काम हो जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। लास्ट डे हमने जब क्लास को एंड किया था तो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के Capacitance का हलवा बनाया जा रहा था। कमेंट कर दो, कॉपी में लिख दो, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का Capacitance का फॉर्मूला। एग्री करना, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई चाहूंगा, फील आना चाहिए मेरे सामने ऑफलाइन में बैठ के पढ़ रहा है, याद रखना, ठीक है। C बराबर ए एप्सिलॉन नॉट बटा डी, कॉपी में लिख दो, कमेंट में लिख दो। क्या ये फॉर्मूला पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का सभी बच्चों को आता है? सर आता है। इस फॉर्मूले का ऑपरेशन करते हैं अभी का अभी। क्या डिपेंड्स ऑन, किसकी बात हो रही है? Capacitance की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है बेटा? Capacitance की बात हो रही है, धारिता की बात हो रही है। सबसे पहले प्लेटों के मध्य की दूरी, yes, distance distance between two plates, जो दोनों प्लेटों के बीच की दूरी है, C इनवर्सली प्रोपोर्शनल D, C समानुपाती एक बटा डी। प्लेटों के बीच की दूरी बढ़ाएंगे Capacitance घटेगा, प्लेटों के बीच की दूरी घटाएंगे Capacitance बढ़ेगा। पहला कॉन्सेप्ट, केवल फॉर्मूला, ये तो कुछ भी नहीं, केवल फॉर्मूले से उड़ाएंगे। पहला कॉन्सेप्ट है। दूसरा कॉन्सेप्ट प्लेटों के एरिया पे, ओवरलैपिंग एरिया, जो एरिया उसके काम में आ रहा है, प्लेटों के लिए जो एरिया यूज में आ रहा है उसके लिए C बराबर ए एप्सिलॉन नॉट बटा D, C direct proportionally A, area, area पे डिपेंड करता है। अगर प्लेटों का एरिया हाफ कर देंगे Capacitance भी हाफ हो जाएगा, प्लेटों का एरिया डबल कर देंगे Capacitance भी क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। ये बात आपको समझनी है। एरिया हाफ किया Capacitance हाफ, एरिया डबल किया Capacitance डबल, यही सवाल इधर से बनेगा और टेंशन नहीं लेने का। एक चीज मैं क्लियर करूंगा, एक बापू लेवल का सवाल बनता है पेपर में। क्या जी, ये एक प्लेट है आपका, इस पे प्लस क्यू आवेश है और इस प्लेट का नाम है बेटा ए, और एक दूसरा प्लेट है बी, है ना, इस पे माइनस क्यू आवेश है, और ये लो जी, ये प्लेट है आपका बी। प्लेट बी की जो एरिया है उसको कम कर दिया जाता है तो क्या Capacitance पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? आप मुझे बताइए। मैंने इस वाली प्लेट को काट के थोड़ा छोटा कर दिया है तो क्या फर्क पड़ेगा? नहीं, क्योंकि जितना पॉजिटिव चार्ज इस प्लेट पे उतना नेगेटिव चार्ज इस प्लेट पे इंड्यूस्ड होगा। तो Capacitance पे अगर एक प्लेट को छोटा कर दिया जाए, ये सवाल प्रैक्टिस में मिलेगा आपको, अगर कैपेसिटर की एक प्लेट को थोड़ा छोटा कर दिया जाए तो क्या Capacitance पे फर्क पड़ेगा? Capacitance पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला। चलिए आगे चलते हैं तीसरे पॉइंट पे। सर जी ये पॉइंट तो फॉर्मूले में था ही नहीं, ये कहां से आया? चलो जरा गौर से देखिए, C बराबर ए एप्सिलॉन नॉट बटा डी, ये क्या है? वैक्यूम। चलो मीडियम लिख के बताता हूं, सी एम बराबर सी के, के क्या है? डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, मीडियम पे डिपेंड करता है जी। हाँ, अगर दोनों प्लेटों के बीच में कोई डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट रख दिया जाए तो Capacitance उसी अनुपात में, Capacitance उसी अनुपात में बढ़ जाता है। अब मुझे एक बार एक सवाल का जवाब कमेंट में दे दो, क्या फॉर्मूले के तीनों पॉइंट प्रत्येक बच्चे के क्लियर हैं? मैं अब इन सबको भुलाने के लिए बोलूंगा कि आप उन सबको भूल जाओ, एक ही चीज याद रखो, C direct proportionally A, C proportionally one upon D, और यहां पे मैं तीसरा बोलूंगा C डिपेंड्स ऑन मीडियम, माध्यम की बात अपन करेंगे, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की बात अपन करेंगे। क्या ये चीजें तीनों इस एक ही फॉर्मूले से क्लियर हैं? तो शॉर्टकट में अपनी मेमोरी में स्टोर करो, बाकी मेमोरी बचाओ, काम में आएगी आगे। आगे बढ़ू बेटा, ये तीनों याद है सर? बस ये एग्रीमेंट मुझे करते रहो, ये एग्रीमेंट आप कमेंट में डालते रहो, मजा आ जाएगा। शुरुआत है, एक बढ़िया लेवल का बापू बना लेते हैं, एक बढ़िया लेवल का बापू बना लेते हैं। जरा ध्यान से समझना, फील करना, प्रैक्टिस का क्वेश्चन है, डायरेक्ट छपा मिलेगा प्रैक्टिस सेशन में। क्या कैपेसिटर को डीसी के डीसी का विरोध करता है? अरे बनती तक नहीं है कैपेसिटर तो क्या जुगाड़ है। मैं आपको एक जुगाड़ बताता हूं। ये कौन है जी? कैपेसिटर है। इसमें जब डीसी आता है तो डीसी तो स्ट्रेट लाइन होता है, वो इसमें से गुजर नहीं पाता। आता है भैया ये दीवार टूटती काहे नहीं है? अरे काहे टूटेगी, ये कैपेसिटर है, तू डीसी है, एसी को लेके आ। फिर भाई साहब एसी आया, कैसे आया? यूं घूमता हुआ आया और यूं निकल गया, एसी चला गया। वाह, एसी लपेटा मार गया और डीसी को टाटा बाय बाय कर दिया, वापस भेज दिया। डीसी नहीं गुजर सकता कैपेसिटर से, कैपेसिटर से डीसी नहीं गुजर सकता।
लॉजिक, रुक जाओ, थम जाओ। इनफाइनाइट रेजिस्टेंस है, जबकि एसी के लिए बड़ा इजीली करंट फ्लो कर जाता है। गुरुजी एक आगे का कॉन्सेप्ट बता दो ना, अल्टरनेट करंट का। एसी कौन सा वाला? ये वाला। एक्स सी, अरे भाई तारे को क्या टेंशन है, एक्स सी बराबर एक बटा ओमेगा सी, यही तो होता है कैपेसिटर का रेजिस्टेंस, कैपेसिटिव रिएक्टेंस, धारीय प्रतिघात। डेप्थ नॉलेज की बात कर रहा हूं, नहीं तो वहीं पे खत्म करके आगे चला जाऊंगा। दिल से बात दिल तक पहुंचनी चाहिए, तभी तो अगले वाले को पता चलेगा कि सिग्नल कितना स्ट्रोंग है, कितना वीक है। हाँ, स्ट्रोंग सिग्नल देना है एक्स सी बराबर एक बटा ओमेगा सी, और अगर ओमेगा की बात करता हूं तो two pi F C, F frequency. और अब मेरे लाल मुझे बताना जरा, बताओ जरा डीसी के लिए फ्रीक्वेंसी जीरो, तो बताओ डीसी के लिए एक्सी, किसके लिए? डीसी के लिए एक्सी का वैल्यू इनफाइनाइट। क्या लिखा है ऊपर? डीसी के लिए रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होता है। कौन होता है वो? कैपेसिटिव रिएक्टेंस, धारीय प्रतिघात। कितना जी? इनफाइनाइट। और इसीलिए डीसी तो नहीं गुजरेगा। एसी का फ्रीक्वेंसी निकाल लो 50 हर्ट्ज, तो इसमें से करंट गुजर जाएगा। ये मेरा था टेक्निकल ट्रिक, जुगाड़ अपनी देसी भाषा में। इसको जुगाड़ से याद रखो, और दिल की बात दिल तक पहुंचानी है तो भाई साहब ये याद कर लो, लेकिन इसका बापू बनना चाहिए। पेपर में आए दौड़ा दौड़ा के फोड़ना चाहिए। एग्रीमेंट दो फटाफट से, एग्रीमेंट दो फटाफट से, जल्दी से मेरे शेर। शाबाश शाबाश शाबाश। ओके। <laughs> शाबाश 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 शाबाश। चलो आगे बढ़ता हूं। अभी मेरे शेरों के सामने एक सवाल आ गया, रे लपेट दो, लपेट दो फटाफट। जबरदस्त, आज प्रैक्टिस में भी गर्दा उड़ेगा। आज बहुत जबरदस्त जबरदस्त क्वेश्चन लेके आया हूं, एक एक कॉन्सेप्ट को डील करेंगे जल्दी से बेटा। शाबाश। <laughs> टाइम दे रहा हूं बेटा प्रॉपर, कोई दिक्कत नहीं। आज अपने पास सफिशिएंट टाइम होगा, बहुत सारा टाइम होगा, टेंशन नहीं लेने का।
जब किसी संधारित्र की समांतर पट्टिकाओं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की बैटरियों से जुड़ा हुआ है, बैटरी कनेक्टेड है, ओके, और बीच में एक डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का स्लेब रख दिया जाता है, तो पट्टिकाओं के ऊपर आवेश की पहले के आवेश की तुलना में, वाह भाई वाह, मजा ही आ गया रे। इस कॉन्सेप्ट के लिए बच्चे कहते हैं कि गुरुजी बैटरी वाला कॉन्सेप्ट बता दो। मैं कहता हूं ऐसा बताऊंगा कभी जिंदगी में नहीं भूलोगे। आ जाओ मैदान में। ये कैपेसिटर आपका, ये प्लस का क्यू आवेश है, ये माइनस का क्यू आवेश है। फील करना बेटा, ये माइनस का क्यू आवेश है और ये नीचे मैंने बैटरी कनेक्ट है, नोटिस करना काम की बात, बैटरी से कनेक्ट है, बैटरी कनेक्टेड है, अभी भी ध्यान रखना, बैटरी कनेक्टेड है, ओके। अब आप यहां पे देखिए, आपने जैसे ही पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीच में कोई डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट रखा, मुझे एक बात बताओ, सी एम बराबर सी के, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट रखते ही Capacitance बढ़ा के नहीं बढ़ा? धारण करने की क्षमता बढ़ी के नहीं बढ़ी चार्ज की? ओ भाई साहब जगह होगी भैया, आगे आ जाओ, आगे आगे जगह है भैया आ जाओ। धारण करने की क्षमता बढ़ गई। किसको बुला रहे हैं? चार्ज को बुला रहे हैं। चार्ज कहां से आएगा? बैटरी कनेक्ट है और बैटरी में चार्ज का अच्छा भंडार है। तो भाई साहब Capacitance बढ़ गया और Capacitance बढ़ते ही बैटरी से चार्ज का बुलावा आया, भैया आइए आपका इंतजार था, चार्ज आया। तो चार्ज पहले के कंपैरिजन में बढ़ जाएगा। ऑप्शन सी, रट्टा मारना बिल्कुल मना है, केवल फील करना, बात दिल की दिल तक पहुंचनी चाहिए, कॉन्सेप्ट की वैलिडिटी लाइफ टाइम होनी चाहिए। फील हुआ कि नहीं हुआ? कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? कॉन्सेप्ट फील हुआ कि नहीं हुआ? अरे back to back fire comment में ठोक दो यस सर, जल्दी से सारे बच्चे एक बार फटाफट, शाबाश, जल्दी से जल्दी से फटाफट। ओके अगला सवाल, एक और सवाल, बैक टू बैक फायर, फिर कॉन्सेप्ट आएगा, फिर प्रैक्टिस, और लास्ट में पूरे चैप्टर का प्रैक्टिस होगा, गर्दा उड़ाएंगे पूरे चैप्टर का प्रैक्टिस एक साथ लास्ट में। पहले कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की संधारित्र यानी धारिता मूल्य किस पर आश्रित ना है? इधर पढ़ ले बेटा, ये कुछ ज्यादा ही शुद्ध हिंदी हो गया है। The capacitance of a parallel plate capacitor considered does not depends on, does not depends on। इसको पकड़ लो, अपना काम हो जाएगा। इस पे डिपेंड नहीं करता। अभी अभी हलवा बना के आया हूं मैं इस पॉइंट का, और इसलिए सवाल इंपॉर्टेंट है, प्रत्येक बच्चे का सही होना चाहिए। एरिया पे डिपेंड करता है, मीडियम पे डिपेंड करता है, प्लेटों के बीच की दूरी पर डिपेंड करता है। Does not depends on material of plate, does not depends on material of plate. ये जो आपने प्लेट लिया है वो किसका बना हुआ है मतलब नहीं है Capacitance को। चाय पीनी है कौन से कप में पी रहे हो फर्क नहीं पड़ता, सोने के कप में चाय पीनी है अरे अमृत बन जाएगा क्या? प्लास्टिक के कप में पी रहे हैं, चीनी मिट्टी के कप में पी रहे हैं, स्टील के कप में पी रहे हैं, चाय चाय है बाबू भैया, फर्क नहीं पड़ता। Capacitance इस बात पे, अरे सोने का कप है, अरे तो सोने का है कप तो चाय डबल आ जाएगा उसमें, Capacitance बढ़ जाएगा। Does not depends on material of plate. Option D. Top question है बेटा पेपर का, टॉप क्वेश्चन है बेटा पेपर का। चिपका दिया क्या? अरे बैटरी वाले बाबू थोड़ा सा रुक जा, अभी बहुत सारे, अभी तो एक, अरे यार एक फटाका फोड़ा, अरे वो भी छोटा वाला, अरे बड़े धमाके होंगे अभी। जब क्लास एंड करूं तो Capacitance का कोई डाउट बच जाए तो मुझे रोक के पूछना, सर रुको थोड़ा सा थम जाओ, अभी फटाके फोड़ने दो मुझे, अभी तुम रुक जाओ, एक एक कॉन्सेप्ट का एक एक डाउट क्लियर करूंगा। एक सवाल है फटाफट लपेट दो, फिर कॉन्सेप्ट पे चलेंगे, फिर कॉन्सेप्ट स्टार्ट होगा, एक सवाल और है बीच में, जल्दी से। एक पतली धात्विक पट्टी पी एक सी धारिता वाले समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच आधी दूरी पे, ओ हो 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 हो, हम्म हम्म, इस प्रकार रखी जाती है कि दोनों प्लेटों के पैरेलल है, तो Capacitance क्या होगा? बेटा पूरा ढंग से पढ़ लेना सवाल को, बड़ा गजब क्वेश्चन है, बड़ा गजब क्वेश्चन है आपका, बहुत बढ़िया सवाल है। <laughs> शाबाश, जल्दी बता दो। एक पतली धात्विक पट्टी पी सी धारिता वाली समांतर प्लेट संधारित्र के प्लेटों के बीच आधी दूरी पर, आधी दूरी पर, कुछ ने तो कर दिया पर, हो गया पर बेटा, गए, लपेट दिए गए। इस सवाल की दो लैंग्वेज बच्चों ने समझी है, कुछ बच्चों ने तो समझी है क्या कि भाई साहब आधी मोटाई की प्लेट रख दी, यानी डी बाई टू मोटाई की प्लेट रख दी, तो खाली जगह कितनी बची डी बाई टू, तो सी बराबर ए एप्सिलॉन नोट बट्टा डी, डी आधा हुआ तो धारिता दुगनी, ओए दुगनी तो है ही नहीं, डी लगाओ, कतई जहर, गए बेटा गए।
एक सवाल याद होगा परसों की क्लास का, एक बहुत पतली एल्यूमिनियम की पन्नी रखी थी मैंने, एल्यूमिनियम की पतली पन्नी रखी थी, ये उसी का बड़ा भाई है, चेंज करके आ गया मेकअप करके, यहाँ पे पतली प्लेट रख दी है। डज नॉट डिपेंड्स, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऑप्शन ए, ये इसने बीच आधी दूरी पर रखी है, आधी मोटाई की नहीं रखी है, आधी दूरी पे रखी है। मोटाई तो भाई साहब सिंगल हड्डी है मेरी तरह, कैसे? ये देखो क्या लिखा है, सिंगल हड्डी पतली धात्विक प्लेट, आधी दूरी में कैसे आ जाएगी मेरे भाई? तो सवाल का लैंग्वेज है, गोल घुमा दिया है बच्चा। ऑप्शन ए करेक्ट है, डी आपका गलत है, बी आपका गलत है, सी आपका गलत है, और ये तो सरासर गलत है, ये तो सरासर गलत है बेटा, ठीक है, यस। <laughs> ओए, आज तक आपने दो तीन चीजें याद की होगी, आज देखना हलवा बनाते हैं। Combination of capacitor, parallel combination, series combination, एक बटा सी, एक बटा सी वन प्लस एक बटा सी टू, एक बटा सी थ्री, एक बटा सी एन, सी बराबर C one plus C two plus C three, बस खत्म। आज देखना कैसे घुमाते हैं गोल गोल कॉन्सेप्ट को। सबसे पहले अगर अपन बात कर रहे हैं combination of capacitor, there are two types of combination of capacitor, first parallel and second series. अब पैरेलल सीरीज का थोड़ा सा इमेजिनेशन तो कर लो रेजिस्टेंस के साथ, जस्ट उल्टा, जस्ट उल्टा रेजिस्टेंस के साथ कंपेयर कर लो। लेकिन सबसे पहले हम सीरीज कॉम्बिनेशन को लपेट लेते हैं, श्रेणी क्रम। जरा इस पे मेहरबानी करके जरा कातिल अदाओं से देखना, इसको गौर से देखना। कातिल अदाएं बोली है तो बस समझ जाओ, गौर से देखना है। यस, एक कैपेसिटर सी वन Capacitance, दूसरा सी टू Capacitance, तीसरा C three capacitance, potential V one, potential V two, potential V three, और एक वी पोटेंशियल का बैटरी कनेक्ट है। मैं बैटरी बना देता हूं, कंफ्यूज मत हो। एक चीज जो मैंने कातिल अदाओं से देखने के लिए बोला है, जिसने देखा है चश्मा ऊपर नीचे करके उसको पता चल गया होगा कि मैंने एक चीज नहीं लिखी। क्या उसी के लिए बोला था, क्या नहीं लिखी कमेंट में बताओ। मैंने चार्ज नहीं लिखा। अगर इसका प्लस का क्यू चार्ज है तो इसका माइनस होगा, और इंडक्शन के द्वारा सेम यही चार्ज इधर प्लस का क्यू, इधर माइनस का क्यू, इधर प्लस का क्यू, इधर माइनस का क्यू। और मेरे भाई सबसे बड़ा खेल यही था, सबसे बड़ा खेल यही था, चार्ज सेम।
सबसे बड़ा खेल यही था मेरे भाई। सीरीज कॉम्बिनेशन में कैपेसिटर की जितने भी प्लेट हैं उन सब पे चार्ज इक्वल होगा, आवेश बराबर होगा। बीच बीच में प्रैक्टिस है अभी आगे, और लास्ट में पूरे चैप्टर का प्रैक्टिस कराऊंगा, तो अपने आप को बना के रखना मैदान में, ठीक है। V1, V2 और V3, V1, V2 और V3 पोटेंशियल डिफरेंट डिफरेंट है, पोटेंशियल अलग अलग है, डिफरेंट डिफरेंट है, Capacitance तो अलग अलग होना ही होना है। आप मुझे एक बात बताओ, इस बैटरी का जो V पोटेंशियल आपको यहाँ पे दिया गया है, V पोटेंशियल आपको यहाँ पे दिया गया है, उसको कितने हिस्सों में बांट दिया? तीन, V1, V2, V3, लेकिन चार्ज तीनों पे सेम है। मुझे एक काम की बात बताना बेटा, आप मुझे बताओ Q1 बराबर क्या होगा? सर जी Q1 बराबर होगा C1 V1। मैं Q1 क्यों लिख रहा हूं, चार्ज तो सेम है। जी हाँ, अभी मैं बताता हूं आपको, इधर लिख देता हूं Q1, Q2 और Q3 तीनों क्या हैं, बराबर है। अच्छा बेटा Q2 बराबर क्या होगा? C2 V2, और Q3 बराबर क्या होगा? C3 V3। क्या मैंने सही लिखा क्या? गौर फरमाइए, सही लिखा क्या? अच्छा जी, चलो कोई दिक्कत नहीं है। Q1 Q2 Q3 बराबर है, इसको आप क्यों मान सकते हैं जो मैंने यहां पे लिखा है। अच्छा, टोटल पोटेंशियल, टोटल पोटेंशियल ये कैसे निकालोगे? टोटल पोटेंशियल V बराबर V1 प्लस V2 प्लस का V3। V बराबर क्या होगा? V1 बराबर क्या होगा? रे Q बराबर C1 V1, तो V1 बराबर Q बटा C1, V2 बराबर Q बटा C2 और V3 बराबर Q बटा C3। क्या मेकअप है गुरुजी, मजा ही आ गया, दिल गार्डन गार्डन हो गया। V बराबर क्या होगा? V बराबर होगा Q बटा C, V1 बराबर Q बटा C1, Q बटा C2, Q बटा C3, Q कॉमन लेके उड़ा दिया और उड़ा दिया, गैस पे खाली कुकर चढ़ा दिया। ये खाली नहीं है, पूरा भरा हुआ है कुकर। और उस कुकर में क्या पक रहा है? उसमें पक रहा है सीरीज कॉम्बिनेशन में सी इक्विवेलेंट एक बटा सी वन, एक बटा सी टू, एक बटा सी थ्री। मेरे भाई अभी का भी बता, तीनों के तीनों कॉन्सेप्ट, ये फॉर्मूला याद रखेगा, बाकी चीजें जीरो है तो प्रॉब्लम आएगी। अगर इनसे कॉन्सेप्ट आ गया, इनसे सवाल आ गया, तोते उड़ जाएंगे। ये चीज याद करना जरूरी है, लेकिन इस चीज को बनाने के लिए ये कॉन्सेप्ट हमने यूज किए हैं, ये चीजें भी मेरे प्रत्येक सोल्जर को क्लियर होनी चाहिए। क्या मैं सही हूं?
क्या मैं सही हूं इस बात से सहमत करता हूं बेटा? यस और नो? एग्री करता हूं बेटा इस बात से? जल्दी से प्रत्येक बच्चा क्या एग्री करता है बेटा, प्रत्येक बच्चा इस बात से? ओके। <laughs> तो फिर अब हलवा बनाते हैं। यस, दो ही कैपेसिटर हो, इनका शॉर्ट ट्रिक क्या है? सी इक्विवेलेंट ऊपर गुणा करो। अरे मेरे लिखने से पहले लिख देना कमेंट में और मेरे को बोलना गुरुजी हमें भी आता है, हमने भी लपेट दिया। ऊपर गुणा करो नीचे टोटल करो। अगर दो ही कैपेसिटर हो और दोनों सीरीज में हो तो ये तो मुझे अलग से बताने की जरूरत नहीं है, सबको पता है। एग्री? यस सर, शाबाश। <laughs> आगे आ जाओ। ये कौन सा आ गया जी? ये आ गया आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन यानी समांतर क्रम संयोजन। कातिल अदाओं से इस फिगर को देखना और इस बार जो मैं पूछना चाहता हूं, पूछने से पहले बता दो कमेंट में, ये आपका बैटरी प्लस और माइनस जिसका विभव V वोल्ट है, Q1 charge C1 plate मतलब capacitance, Q2 C2 Q3 C3। जरा गौर से बताइए मुझे दिक्कत कहाँ पे है? तीनों में कातिल अदाओं से देखा तो पोटेंशियल नजर आया। सर दिल की नजर से देखा है हमें पोटेंशियल नजर आया। और लॉजिक क्या है? इसका पोटेंशियल V, इसका पोटेंशियल V, इसका पोटेंशियल V, बोले तो पोटेंशियल V क्या होगा? V क्या होगा? सेम होगा। बोले तो मैं बोल सकता हूं कि V1, V2 और V3 किसके बराबर होंगे? V के बराबर होंगे। तो फिर तो खेल होगा सर। मैंने पूछा कैसे गुरुजी? Q1 बताओ क्या होगा? Q1 बराबर C1V। मैंने पूछा Q2 क्या होगा? तो C2V। मैंने पूछा Q3 क्या होगा? सर जी C3V। तो टोटल बता दो ना, अलग अलग कौन है? टोटल चार्ज बता दो मुझे। पिछली बार टोटल पोटेंशियल निकाला था क्योंकि पोटेंशियल अलग अलग था, इस बार टोटल चार्ज निकालेंगे क्योंकि चार्ज अलग अलग है। टोटल चार्ज क्या बेटा, जरा गौर से देखिए, Q बराबर Q1 plus Q2 plus Q3, Q बराबर CV बराबर C1V C2V C3V। इससे इजी क्या हो सकता है रे?
C one plus C two plus C three. बताओ कितने बच्चों को याद है? हंड्रेड परसेंट बच्चे बोलेंगे सर मुझे याद है। हंड्रेड परसेंट बच्चे बोलेंगे सर मुझे याद है, पूरे जोश के साथ में, पूरी एनर्जी के साथ में। जल्दी से रिप्लाई कर दें बेटा, जल्दी से रिप्लाई कर दें सर मुझे याद है, ईमानदारी के साथ में, फटाफट से। <laughs> जल्दी से बताओ बेटा, सर मुझे याद है तो फिर मैं आगे बढ़ता हूं फटाफट। ओके यस, 94% बच्चों ने बोला कि सर पूरा सपोर्ट है, शेयर करेंगे। 6% बच्चों ने बोला कि नहीं सर शेयर नहीं कर सकते। कोई बात नहीं बेटा, आपका भी तहे दिल से वेलकम है। कोई परिस्थितियां रही होगी जिसकी वजह से आप शेयर नहीं कर पाए होंगे, कोई प्रॉब्लम रही होगी या कोई इशू रहा होगा, टाइम नहीं होगा, प्रॉब्लम होती होगी, मतलब पैसा खर्च होता होगा, कुछ भी X Y Z internet extra लग रहा होगा, कुछ भी। लेकिन ये 94% बच्चों ने शेयर किया या नहीं किया, लेकिन एक डिजिट है मेरे सामने जो मुझे एनर्जी देता है, जो मुझे जोश देता है, ये सोच के कि मेरे साथ इतनी बड़ी आर्मी खड़ी है, तू काहे टेंशन लेता है, काहे डरता है, इतने सोल्जर्स जो तेरे पे यकीन करते हैं, भरोसा करते हैं, उसके लिए तू जंग लड़ रहा है और वो जंग आपको भी जीतनी है और आपके टीचर्स, आपके टीम को भी जीतनी है। बस फिर क्या टेंशन है। थैंक यू सो मच बेटा, बहुत बहुत आभार आपका, थैंक यू, थैंक यू बेटा, बहुत बढ़िया। तो चलो बेटा सी इक्विवेलेंट सबको क्लियर हो गया। एक बार बच्चा एग्री कर दे, सारे बच्चे मेरे साथ मिलके एक बार एग्री कर दे बेटा, सी इक्विवेलेंट बराबर C one plus C two plus C three. बहुत ही आसान है सर जी, हमारे को डायरेक्ट याद है, कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। सभी बच्चों को याद है बेटा डायरेक्ट। चलो जी आगे आते हैं, आगे बढ़ता हूं अगले वाले पॉइंट पे। मुझे लग रहा है हाँ बाबू भैया इसका भी मतलब अच्छा दो ही अगर हो, अगर दो ही हो तो बेटा दो होगा तो डायरेक्ट सी इक्विवेलेंट क्या होगा, वही बेटा, इसमें तो कुछ है ही नहीं। ये दो के लिए वो वाला शॉर्ट ट्रिक काम आता है, सीरीज वाला बस। उसमें क्या होता है कि सी इक्विवेलेंट बराबर ऊपर गुणा हो जाता है और नीचे टोटल हो जाता है। अब भाई इसमें तो चाहे दो हो, चाहे दस हो, चाहे पचास हो, सबको एज इट इज जोड़ना है, तो इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। उसमें दिक्कत था तो उसको हमने लपेट दिया, उसको बढ़िया कर दिया, ठीक है। मुझे लग रहा है कि इसको थोड़ा प्रॉब्लम है, हल्का हल्का कुछ गैस बन रही है इसके ना, बेटा तू साइड में हो जा, है? लेकिन मजा नहीं आएगा, मैं इसका चेंज कर देता हूँ जुगाड़। इसकी एनर्जी मुझे लग रहा है डाउन है, तो अपने इसकी एनर्जी को लपेट देंगे भाई, अभी बाहर भी नहीं निकलेगा मेरे से तो। हम्म, तब तक के लिए मेरे शेर एक बार कमेंट में एक बढ़िया वाला जोश वाला कमेंट दिख जाए, अरे एनर्जी आ जाए, जल्दी बताओ। ये देखो ये कैसे कितने सेल खाता है, ये पूरा लाके जुगाड़ रख दिया इसके लिए, बहुत खाता है भाई ये एनर्जी है। तो मटर पनीर चाहिए भाई, बहुत बदमाश यार ये तो।
इतने सेल खाता है, इतने सेल खाता है, थारा भाई इतनी रोटी खा जाएगा, इतनी रोटी खा जाएगा कभी सोची ना होगी। <laughs> तो भाई ये भाई है ना, इतने सेल खा जाएगा, इतने सेल खा जाएगा कि तारा भाई ने सोची ना होगी। <laughs> ठीक है, ओके। तो यहाँ पे देखिए अपन पॉइंट पे बात करते हैं, पॉइंट पे आते हैं। एन समान संधारित्र, मेरे भाई थोड़ा सीरियस बापू बनाऊंगा इधर से। मुझे पता है कि ये चीजें आपको पता है, ये चीजें आती है, ये चीज आपको आती होगी, पहले से पता होगी, लेकिन बेटा यहां से एक यूनिक सवाल बनाएंगे टॉप लेवल से। सभी बच्चे, सभी बच्चे इस यूनिक सवाल के लिए तैयार हो जाएं। हाँ ठीक है, अगर एन कैपेसिटर सीरीज में जोड़ा जाए तो बेटा सी बटा एन कैपिटल है ना, सी बटा एन। अगर एन कैपेसिटर पैरेलल में हो, ये सीरीज में है, ये पैरेलल में है, P for parallel, S for series, तो ये बेटा क्या होगा, एन सी। अब पता है पेपर का क्या सवाल था, कौन बच्चा मुझे बताएगा, कौन बच्चा मुझे ईमानदारी से बताएगा? पेपर का सवाल था सीपी, अगर एन कैपेसिटर को पैरेलल और सीरीज कॉम्बिनेशन में लगाया जाए तो उनका रेशियो होगा, उनका अनुपात होगा सीपी बटा सी एस। जल्दी से कमेंट करके बता दो, फिर मैं इसका आंसर बता देता हूं आपको। जल्दी से बेटा, जल्दी से कैलकुलेट करके बता दो, फिर मैं इसका आंसर बता देता हूं आपको। ठीक है, जल्दी से, शाबाश, वेरी गुड, शाबाश, लव यू बेटा, लव यू, जय हिंद, नमस्ते, नमस्ते बेटा, बहुत अच्छे। बच्चा कह रहा है कुछ भी नहीं है सर, सामने रखा है, रख दो वैल्यू, कोई दिक्कत नहीं, आप भी कर सकते थे और बच्चों ने कमेंट भी किया है, अच्छा लगा। सीपी बेटा एन सी है और सी एस क्या है, सी बटा एन, एन ऊपर चला जाएगा, एन स्क्वायर, सी से सी कटेगा, एन स्क्वायर। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है मेरे भाई, पैरेलल बटा सीरीज बराबर एन स्क्वायर, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है, यहाँ से पेपर में सवाल बनाया जा सकता है बेटा। आगे आ जाओ, मैंने आपको पहले दिन एक कॉन्सेप्ट नहीं दिया था कि स्कूल बस सुबह सुबह स्टार्ट होगी, पहला बच्चा आके बैठेगा, कोई दिक्कत नहीं है, बैठेगा जहां मर्जी आए। दूसरा बच्चा आएगा तो उस पहले वाली सीट पर बैठने के लिए मुक्कालात होगा, फिर दूसरा आएगा, फिर तीसरा आएगा, फिर सातवां, दसवां, पचासवां बच्चा आया, इक्यावन नंबर, बावन नंबर बैठ गई, बावन सीट फुल हो गई साहब। अब उसके बाद में एक बच्चा आया तो वो मेरे जैसा बोला यार कहीं जगह मिल जाए तो मैं बैठ जाऊं, तो दो सिंगल हड्डी के बच्चे और बैठे थे, बोला यार थोड़ी सी जगह देना, तो उनको मैं खिसका के बैठ गया, लेकिन मैं इसको सीट को पकड़ के बैठा हूँ, कहीं कहीं घुमाव में गाड़ी आए और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगे और आप गिलहरी में आ जाओ नीचे, है कि नहीं है? तो मैं यूं पकड़ के बैठा हूँ सीट को, कहीं गिर नहीं जाए। मेरे को बहुत सारा काम करना पड़ रहा है, मेरे द्वारा बहुत सारा काम किया जा रहा है, पसीना पसीना हो रहा है, हाथ पैर दुख रहे हैं, लेकिन बैठा हूं चिपक के, कहीं गिर ना जाऊं।
ये काम मैंने किया है, ये कार्य मैंने किया है, ये स्टोर हो गया उस कैपेसिटर में, ये स्टोर हो गया उस कैपेसिटर में, वर्क डन स्टोर हो गया एनर्जी के रूप में। और यही एनर्जी है जो कैपेसिटर ने स्टोर करके रखी है, ये एनर्जी है उसकी जो उसने स्टोर करके रखी हुई है, ये एनर्जी है उसने जो स्टोर करके रखी है अपने अंदर, है ना, उसी के बारे में बात करते हैं। यानी आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा या संग्रहित ऊर्जा, स्टोर एनर्जी जो आपने संचित करके रखी है, स्टोर करके रखी है। किसके खिलाफ में? जब एक चार्ज को रखा दूसरा चार्ज आएगा तो पहले वाले चार्ज का विरोध किया जाएगा और उसके विरोध में आपको क्या करना पड़ेगा बेटा? काम करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा। यस, तो सबसे पहले तो मुझे एक बात बताओ बेटा, ये जो एनर्जी है, ये एनर्जी है किस फॉर्म में स्टोर होती है? कैपेसिटर में ये जो एनर्जी स्टोर होती है, प्रैक्टिस का सवाल है जी, हाँ करवाया है मैंने कई बार। कैपेसिटर में स्टोर एनर्जी किस फॉर्म में होती है? Magnetic, electric, both, none of these. विद्युत क्षेत्र के रूप में, चुंबकीय क्षेत्र के रूप में, दोनों के रूप में, या नो आइडिया है? जल्दी बताओ किस फॉर्म में होती है? <laughs> यस, जल्दी बताओ। यस, इलेक्ट्रिक फॉर्म में, शाबाश, इलेक्ट्रिक फॉर्म में। तो ये एक सवाल, पहला सवाल नोट करें, किस फॉर्म में होगी बेटा? ये जो एनर्जी है, ऊर्जा है, मैं यहाँ पे नीचे लिख देता हूं अगर आपको, ये जो ऊर्जा है किस फॉर्म में बेटा? विद्युत क्षेत्र के रूप में, विद्युत क्षेत्र, इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में या विद्युत फॉर्म में, विद्युत क्षेत्र के। कोई डाउट किसी बच्चे का? नहीं? चलो बस ये सवाल। अच्छा एक चीज और था, एक चीज और था, मैं वो तो बताना भूल ही गया। एक सवाल और था, ये भी क्वेश्चन है बेटा प्रैक्टिस का, और ये भी क्वेश्चन है आपका प्रैक्टिस का। अगर ये प्लस क्यू चार्ज है और ये माइनस क्यू चार्ज है, ये आपका प्लेट है बेटा, ये आपका प्लेट है, तो बताओ ये स्टोर एनर्जी कहाँ रहती है? प्लेटों के ऊपर, प्लेटों के बाहर, प्लेटों के बीच में। जल्दी से बताना, ये स्टोर एनर्जी कहाँ रहती है? प्लेटों के बाहर, प्लेटों के बीच में, प्लेटों के ऊपर। ये सवाल भी मैंने आपको प्रैक्टिस करवाया है बेटा, ये सवाल भी मैंने आपको प्रैक्टिस करवाया, ये भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाया है। जल्दी बताओ, प्लेटों के बीच में, मिडिल में, प्लेटों पर नहीं होता बेटा, प्लेटों के बीच में होता। ये जो एनर्जी स्टोर होती है वो प्लेटों पे नहीं होती है, प्लेटों के बीच में होती है बेटा, ठीक है। यस सर, चलो आ जाओ, काम पे आ जाओ।
ये ऊर्जा चालक में विद्युत क्षेत्र के रूप में संचित होती है, तो मैंने नोट्स में लिखवाई दिया आपको, यहाँ से, यहाँ से लिख लेना, यहाँ पर नोट्स में लिखा, आप नोट्स में बढ़ा सकते हैं, लिख सकते हैं। अच्छा वो एनर्जी क्या है? यस, एनर्जी का फॉर्म। देखो बेटा मैं इसको डिराइव तो नहीं करूंगा, केवल फॉर्मूला आपको दूंगा क्योंकि अपने को फॉर्मूले से मतलब है। तो बेटा जो कैपेसिटर में स्टोर एनर्जी के फॉर्मूले हैं, क्यू स्क्वायर बटा टू सी, एक बटा दो सी वी स्क्वायर, एक बटा दो क्यू वी। क्या ये तीनों फॉर्मूले सभी बच्चों को याद है? इसमें एक बटा दो है, नोटिस करना, हलवा बनाऊंगा। इसमें एक बटा दो है, इसमें एक बटा दो है। हाँ जी, मैं सुबह खूब सारा खाना खा के बैठा, दो चपाती खा के बस में बैठा, मम्मा ने टिफिन बना के दिया कि बेटा टिफिन ले जा, टिफिन खा लेना लंच में। अब जो मैं सुबह खाना खा के आया था, जैसे ही बस में बैठा तो मेरा आधा जो एनर्जी में लेके आया था घर से, वो तो उस, उसको पकड़ के रखने में खर्च हो गया। आधा एनर्जी स्टोर हो गया, आधा तो खर्च हो गया उस चार्ज के विरोध में ही। तो सबसे बड़ा लॉजिक क्या है, उस लॉजिक को समझो। लॉजिक ये कि आधा एनर्जी, पसीना आ रहा है जी, हीट के रूप में एनर्जी बदल गई, पसीना आ रहा है, पसीना पसीना आ रहा है, यार क्या गर्मी है भाई, समझ में आया? यानी आधी एनर्जी खर्च हो जाएगी, आधी एनर्जी स्टोर होगी, आधी एनर्जी खर्च हो जाएगी, एक बटा दो क्यू वी। ये कौन सा फॉर्मूला है रे, भूल गए तुम यार। V बराबर W बटा Q, तो W बराबर क्यू भी नहीं होता है क्या? यही तो फॉर्मूला है ये। अब इसको मेरे भाई तूने आधा कर दिया, क्योंकि आधी एनर्जी तो गई, टाटा बाय बाय फिनिश खत्म। इसके चक्कर में सेम यही कॉन्सेप्ट इसमें लगा दो, आपका Q बराबर CV लिख दो, इसकी जगह Q की जगह क्या लिख दो, CV, तो ये लो CV स्क्वायर बटा दो, ये लो ये आ गया। अब ऐसे इसको बदल लो। अरे बैकअप तो इसका ही करना है मेरे भाई, डिराइव नहीं करना, लेकिन याद रखना है और लपेट देना है। क्या कहते हो, स्कूल जाते जाते पूरा एनर्जी साफ है। अरे बदमाश है, लेकिन तुम्हारे में इतना पेशेंस कहाँ है रे? थोड़ी दूर चलेगा और वो बस घुमाव में घूमेगी, तुम ऐसे गिरने लगोगे। मतलब तुम्हारे जो दो है ना, दो सीट है, दो सीट, उनमें एक सीट सीट के ऊपर है, दूसरा सीट सीट के नीचे है, है ना। और अगर घुमाव आया, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा और दूसरा सीट भी सरकने लगा, बोला हम तो चले सनम, इतने में गुस्सा आएगा, पकड़ लेंगे। हैं, अरे क्या रे, बैठने के लिए बोला था बिठाएगा नहीं, नीचे गिरा रहा इधर है, तो तुम मुक्का लात वहीं पे कर लोगे। तुम्हारे में इतना पेशेंस कहाँ एनर्जी खर्च करने का, तुम तो मुक्का लात कर लोगे उससे उसी टाइम पे, तो और ज्यादा एनर्जी खर्च कर दोगे फिर। लेकिन अब बड़ी काम की बात आने वाली, ये चीजें बिल्कुल ऑर्डिनरी है, सब बच्चों को पता होगी, याद होगी, और बहुत बड़ा सवाल बनता भी नहीं है, बहुत बड़ा सवाल नहीं बनता। अब अब बने, अब बनेगा, इस लाइन को पढ़ लो।
जब चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन किया गया, चार्ज का पुनर्वितरण किया गया, जैसे मान लो मैंने आपको लड्डू बांट दिए हैं, आप कहोगे झूठे ही सर, अरे मान लो यार तुम्हारा सिलेक्शन हो गया, तुम मेरे लिए खूब सारी मिठाई लेके आए हो, वो मिठाई मैंने आपको फिर से खिला दी, है ना, घर की बात घर में ही रह गई, आप मेरे लिए मिठाई लाए, मैंने आप ही को खिला दी कि बेटा सबसे पहला हक इस पे आप ही का बनता है, तो मेहनत आपने की है, आपके माँ बापू का बनता है, हमारा नंबर तो बाद में आता है, तो मैंने आपको मिठाई वापस से खिला दी, और आप माँ बापू के साथ हमारे साथ यहाँ मिलने आ गए, तो फिर तो हमें भगवान के दर्शन हो जाएंगे, फिर तो हमें चाहिए ही क्या, इससे बड़ी बात क्या होती है, फिर तो हम उनका साक्षात आशीर्वाद लेंगे, तो फिर तो क्या चाहिए, है? यस, तो मैं क्या बताने का कोशिश आपको कर रहा था, अगर मैं डिस्कस करूं तो सिंपल लॉजिक पे, सिंपल पॉइंट पे, ठीक है। हेलो, eight two one three double zero, हाँ जी, हाँ, तो मैं क्या बता रहा था बेटा, हाँ क्या लॉजिक था, लॉजिक ये था कि भाई साहब एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, ऊर्जा का पुनर्वितरण होगा, लेकिन उस दौरान बहुत सारा नुकसान होगा। उस नुकसान को कौन भरेगा भाई, कौन भरेगा उस नुकसान को, उस नुकसान को कौन भरने वाला है? यानी चार्ज का जब रीडिस्ट्रीब्यूशन हम करने वाले हैं तो वहां पे बहुत बड़े लेवल पे बैंड बजने वाला है। लेकिन मैं कुछ चीजें आपको नोट करवाना चाहता हूं। पहला नोट, और तुम मेरे साथ बोलोगे, अगर एक गोला ये है, दूसरा गोला ये है, अगर दोनों का पोटेंशियल सेम है, अगर पोटेंशियल सेम है, we same है, देन चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन, चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा। लिख लो, अगर पोटेंशियल सेम है, जो भी आपने कंडक्टर कनेक्ट किया है, अगर उनका पोटेंशियल सेम है, क्योंकि चार्ज के ट्रांसमिशन के लिए पोटेंशियल डिफरेंस जरूरी है, अगर पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है तो चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन कतई नहीं हो सकता, ना आप कुछ कर सकते ना मैं कुछ कर सकता। तो पहला कॉन्सेप्ट आपका, पहला कॉन्सेप्ट सभी बच्चों को क्लियर है, जल्दी बताइए।
अगर अपन धनावेश की बात करें तो धनावेश उच्च विभव से निम्न विभव की ओर जाता है और ऋणावेश निम्न विभव से उच्च विभव की ओर जाता है। लेकिन मैं इसको अभी बात नहीं करना चाहता, जैसे ही बात करेगा तुम्हारा दिल जोर से धड़कने लगेगा, करने लगेगा, तो मैं ऐसा नहीं चाहता, कभी मैं आपके बीपी बढ़ाना नहीं चाहता, तो मैं इसको एक सिस्टम से लपेटे में लूंगा, पूरी बात बताने के बाद कि ये बात है वैसे ही बताऊंगा, ठीक है। चलो कोई बात नहीं है। दूसरा पॉइंट है वो मैं आगे आपको अभी कॉन्सेप्ट के साथ में बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले इस बात पे डिस्कस करना चाहूंगा। सबसे पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हमने पढ़ा और उसमें हमने एक बात पढ़ी कि चार्ज को अपन ना क्रिएट कर सकते और ना चार्ज को डिस्ट्रॉय कर सकते। कमेंट में लिख देना, क्योंकि चार्ज एक क्या है बेटा, कंजर्व्ड क्वांटिटी है। चार्ज एक क्या है, कंजर्व्ड क्वांटिटी है। चार्ज का पुनर्वितरण उतना ही होगा। मैं लॉजिक क्या समझाना चाहता हूं, इसके पास पांच कूलाम है, इधर जोड़ा, इसके पास तीन कूलाम है, तो जोड़ने से पहले आठ कूलाम, जोड़ने के बाद में दस कूलाम नहीं हो जाएगा, है ना, कि जोड़ने के बाद में दो और नए नए दुनिया में आ गए। नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं होता। Charge before distribution and after distribution charge conserved रहता है। पांच और तीन आठ कूलाम पहले था, देन आफ्टर रीडिस्ट्रीब्यूशन भी आठ कूलाम होगा, यानी चार्ज कंजर्वेशन के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है आवेश संरक्षण। नोट्स में लिखोगे तो लिखना बेटा, आवेश संरक्षण पर आधारित है, based on charge conservation. Okay, based on charge conservation. जी एक second, nine four one five, nine four one five one four. हम्म जी जी हाँ जी, डिस्टर्बेंस के लिए माफ़ी चाहते हैं थोड़ा सा, कई बार कुछ काम ऐसे होते हैं कि जिनके लिए डिस्टर्बेंस अप्रूवल देना ही पड़ता है, ठीक है। चलिए अब बेटा कुछ चीज़ें मैं चाहूँगा और बहुत बड़े लेवल पे अटेंशन चाहूँगा। कुछ आने वाले आठ से दस मिनट पूरा फोकस चाहिए मुझे पूरा स्क्रीन पर, फिर मैं आगे की ओर बढ़ूंगा। एक गोला मेरे पास है यहाँ पे, दूसरा गोला यहाँ पर है मेरे, समझना बेटा, दो गोले आपको दिए गए, एक स्पेयर ये, एक स्पेयर ये आपको दिया गया है। इस पे चार्ज है बेटा Q1, इस पे चार्ज है Q2, इस पे Capacitance है C1, इस पे Capacitance है C2, यानी चार्ज Q1 Q2, Capacitance C1 आपका C2, और पोटेंशियल मान लीजिए V1 और V2। क्या दोनों गोले कनेक्टेड हैं before connection? Then number two after connection. देखिए बेटा, वायर जुड़ चुका है, मामला ट्रांसफर हो चुका है, आगे की बात बढ़ रही है, लेकिन दिक्कत यह है कि सिग्नल वीक आ रहा है, सिग्नल बहुत वीक आ रहा है। तो जरा गौर फरमाइएगा, पहले Q1 C1 V1 Q2 C2 V2 था, वायर कनेक्ट कर दिया, नया चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन हो गया Q1 dash, Q1 dash, पहले वाला चार्ज नहीं रहेगा, चार्ज बदल जाएगा। Q2 dash, यानी चार्ज बदल गया, इसका Capacitance C1 था, इसका Capacitance C2 था। अभी मैं एक सवाल आपसे करूं, सर Capacitance क्यों नहीं बदला, C1 C2 ही क्यों है? क्या Capacitance चार्ज पे डिपेंड करता है? क्या Capacitance पोटेंशियल पे डिपेंड करता है? Capacitance depends on shape size, आकार आकृति। अरे गोला वही है या गोला बदल दिया? गोला नहीं बदला, स्पेयर नहीं बदला, स्पेयर वही है, Capacitance नहीं बदल सकता। नंबर टू पॉइंट क्लियर है बेटा? फील करना इस बात को, देखो रट्टा मारने को कोई भी रट लेगा, जिंदगी में मजा आ जाएगा इस सवाल का, जब भी कोई कॉन्सेप्ट का कोई भी सवाल बनेगा तो फील करना। अच्छा, तो क्या बता रहा था, चार्ज नया Q1 Q2 dash, capacitance C1 C2, but potential V और V। मैंने अभी पीछे क्या बताया था कि चार्ज का लेन देन तब तक होता रहेगा, चार्ज का लेन देन तब तक होता रहेगा जब तक कि दोनों का पोटेंशियल इक्वल नहीं हो जाता, दोनों का विभव समान नहीं हो जाता, तब तक बना रहेगा। दोनों का पोटेंशियल सेम है तब तक चार्ज का ट्रांसमिशन होता रहेगा, दोनों का पोटेंशियल सेम हो गया। बेटा क्लास लंबी चलेगी आज, आज मैंने अभी बहुत कुछ आगे, अगर आप क्लास को स्विच कर रहे हैं बहुत कुछ मिस करोगे, याद रखना। आगे भी बहुत सारा कंटेंट पढ़ा है, प्रैक्टिस पढ़िए, कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, ये बात अपने दिमाग में रखना। और एक बात मैं फिर बताता हूं, तैयारी के नाम पे तैयारी सब करते हैं, सिलेक्शन सबका नहीं होता, सिलेक्शन सबका नहीं होता, सिलेक्शन उसी का होता है जो हर एक चीज को डिटेल से डिस्कस करता है, पॉइंट टू पॉइंट क्लियर करता है। याद रखना मेरी इस बात को।
तो ये चीज क्लियर हुई, charge Q1 Q2 Q1 dash Q2 dash, capacitance बदल नहीं सकता, C1 C2, potential V1 V2 से V और V हो गया। किसी बच्चे को कोई तकलीफ है, कोई डाउट, कोई दिक्कत, मैं अगर यहां पे लिखता हूं बेटा Q1 बराबर C1 V1, Q2 बराबर C2 V2, कोई तकलीफ किसी बच्चे को नहीं जी। यहां पे लिख के बताना, कहां, यहां लिख दूं ऊपर, यहां ऊपर लिख देता हूं, जगह बच जाएगी मेरी, काम में आ जाएगी मेरे भाई। चलो चलो, ये Q1 डैश बराबर C1 V, हाँ Q2 डैश बराबर C2 V, अरे खुद ही देख लो यार, V V, Q1 डैश बराबर C1 V, Q2 डैश बराबर C2 V, अरे कुछ भी नहीं बनाया मैंने नया मेरे भाई, एग्री तो कर दे। कोई डाउट किसी बच्चे को, कोई डाउट किसी बच्चे को? <laughs> नहीं चलेगा? चलो जी, चार्ज कंजर्वेशन, आवेश संरक्षण, अभी मैंने पीछे बताया था चार्ज कंजर्व रहेगा before connection Q1 Q2, after connection, after connection Q1 dash Q2 dash, Q1 का वैल्यू C1 V1, Q2 का वैल्यू C2 V2 बराबर Q1 dash Q1 dash C1 V, Q2 dash C2 V, V common ले लो, C1 V1 C2 V2 बराबर V कॉमन ले लिया, C1 प्लस का C2 V निकालना है। अरे बाबू भैया कर लो बात, C2 V2 बटा C1 प्लस C2 बन गया एक तो बापू हो गया, आ गया लपेटे में, एक तो बन गया बापू, इसको तो लपेट दिया। कॉमन पोटेंशियल का न्यूमेरिकल पेपर में इस बार छाप दिया था पेपर में, इस बार airforce में कॉमन पोटेंशियल का सवाल पेपर में छाप दिया था, तुम भी तैयार रहना। कॉमन पोटेंशियल एक बार मेरे साथ बोल के बताओ, लिख के बताओ, V बराबर C one V one plus C two V two बटा C one plus C two, C one V one plus C two V two बटा सी वन प्लस सी टू, लिख के बताओ कमेंट में, कॉपी में, अभी का अभी। V common potential, V common potential, common potential V बराबर C one V one plus C two V two बटा सी वन प्लस सी टू। प्रत्येक बच्चा एग्री कर दे एक बार, प्रत्येक बच्चा एग्री कर दे एक बार बेटा, कॉमन पोटेंशियल वाला प्रत्येक बच्चा एग्री कर दे बेटा, जल्दी से जल्दी से बताओ बेटा, जल्दी से बताओ, फटाफट से, फटाफट से। ला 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 ला, जल्दी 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 जल्दी, मजा आने वाला है बहुत बड़े लेवल पे, जबरदस्त।
झंडे काट देंगे, अरे लठ काट देंगे गुरुजी। आ जाओ, सुपर कॉन्सेप्ट, पेपर का डायरेक्ट सवाल कॉन्सेप्ट से हिट करेंगे, सवाल पढ़ते ही कॉन्सेप्ट से हिट करेंगे। गुरुजी एक बात बताई दो, आपने वायर को कनेक्ट किया, मैंने बोला हाँ। वायर को कनेक्ट करते ही पोटेंशियल कांस्टेंट हो गया यानी इक्वल हो गया, जी हाँ। तो अब आप मुझे एक बात बताइए, जैसे ही वायर को कनेक्ट किया, आपने वायर को कनेक्ट किया तो आपने क्या कर दिया, कांस्टेंट सॉरी पोटेंशियल को क्या कर दिया, सेम कर दिया, इक्वल कर दिया, एग्री। तो Q बराबर CV, अगर V कांस्टेंट होता है तो Q समानुपाती C, मतलब उस स्फीयर पे चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन उसकी औकात पे डिपेंड करता है, Capacitance पे डिपेंड करता है। अगर उसकी Capacitance ज्यादा है, अगर उसका Capacitance ज्यादा है तो उस पे चार्ज ज्यादा आएगा। कुछ बच्चों के दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े में ये बात है कि चार्ज दोनों पे बराबर होगा, मेरे लाल कतई बराबर नहीं होगा। कब तक? जब तक Capacitance बराबर नहीं हो। चार्ज, ये लॉजिक है, ये बापू सवाल का कॉन्सेप्ट है। जब तक चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो Capacitance के बेसिस पे होगा, क्योंकि V कांस्टेंट है तो Q समानुपाती C है। और ये एक सवाल बनाता हूं, अब मुझे बताना क्या कि बेटा Q1 बटा Q2 चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन किसके अनुपात में होगा, C1 बटा C2। डायरेक्ट अनुपात निकाल देना और पेपर का सवाल बना देना। टॉप लेवल पे पेपर का सवाल आपका यहाँ टॉप लेवल पे एग्जाम के लिए, एग्जाम के लिए टॉप लेवल पे बेटा नोट्स में स्पेशल लगाना इसको, इस कॉन्सेप्ट को स्पेशली लिखना। बहुत तगड़ा सवाल है, जबरदस्त कॉन्सेप्ट है, जबरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। जल्दी से, ठीक है, जल्दी से बताना बेटा, आगे बढ़ता हूं। ये एक एग्जाम्पल आपको दिया गया, एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल आपका जिस पे मैं डिस्कस करता हूं, एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल आपका। हो, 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 ला, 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 ना, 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 ला ला, से मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है। अरे पढ़ ले बेटा, पढ़ ले। दो आवेशित अवरोधी गोलाकारों की त्रिज्या क्रम से 20 सेंटीमीटर और 25 सेंटीमीटर है। आवेश अवरोधी है, गोलाकार है, रेडियस 20 और 25 है, दोनों पे समान विद्युत आवेश क्यों है? तांबे के तार से जोड़ दिया, दोनों पे आवेश बराबर बराबर था ना। अब बचेगा बैंड इसका। लगाओ कॉन्सेप्ट, बढ़ाओ बापू इसका बेटा। यस, आओ मैदान में देखते हैं। कॉन्सेप्ट के साथ में तुक्काबाजी नहीं चलेगा, कॉन्सेप्ट के साथ में, कॉन्सेप्ट के साथ में। यस सर, <laughs> कॉन्सेप्ट के साथ में अभी अभी बताया। जैसे ही वायर से कनेक्ट करेंगे पोटेंशियल V सेम हो जाएगा। अगर V सेम होगा तो Q समानुपाती C। तो आवेश की बात हो रही है क्या? तो आवेश दोनों गोले हैं। अच्छा अच्छा, तो Q समानुपाती C गोले की धारिता। ओहो गुरुजी एक स्टेप आगे चले गए। हाँ, यहाँ पे रेडियस दिया है, यहाँ पे रेडियस दिया है, यहाँ पे C नहीं दिया, इसलिए मुझे एक स्टेप आगे बापू लेवल का सवाल बनाने के लिए बढ़ना पड़ा। तो Q डायरेक्ट प्रपोजनल, अब ये तो कांस्टेंट R, मतलब Q1 बटा Q2 बराबर R1 बटा R2, और R1 कितना है जी 20, और R2 कितना है 25, पांच चौका बीस, पचम पच्चीस, चार अनुपात पांच। अब आप मुझे एक बात बताइए, आप मैं यहाँ पे लिख रहा हूं कितना बेटा, यहाँ पे जो अनुपात आ रहा है इसको मैं इस चार बटा पांच को अगर लिखना चाहूं तो आप मुझे एक चीज क्लियर करिए, मैं इसको कैसे लिखूं, अनुपात में लिख देता हूं। क्या ये वैल्यू एक से बड़ा है बेटा, Q1 बटा Q2, क्या ये वैल्यू एक से बड़ा है? नहीं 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 नहीं, नहीं, चार बटा पांच है, एक से छोटा है, यानी ये वैल्यू लेस देन आपका वन। इसको अगर आप मैं मल्टीप्लाई करूं तो बेटा Q1 greater than Q2। ओहो, दोनों गोलों पे समान आवेश होगा नहीं, 20 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले पर आवेश 25 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले से अधिक होगा। Q1 पे Q1 वाला 20 वाला है, बापू बना दिया, 25 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले पे आवेश 20 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अधिक होगा। क्यों? क्योंकि जिसका रेडियस ज्यादा उसका चार्ज ज्यादा, और चार्ज ज्यादा क्यों? क्योंकि Capacitance ज्यादा। अब डायरेक्ट ये चीजें छोड़ दो, टाइम आपका मैं शॉर्ट ट्रिक बता दूं, ये चीज समझा दी, अब इसको छोड़ दो, अब शॉर्ट में डायरेक्ट आ जाओ। अनुपात में बढ़ाने घटाने के चक्कर में तुम बहुत सारा टाइम ले लोगे और बहुत सारा टाइम कंज्यूम हो जाएगा। डायरेक्ट सवाल पे आ जाओ, जिसका रेडियस ज्यादा उसका Capacitance ज्यादा, और जिसका Capacitance ज्यादा उसका चार्ज ज्यादा। तो बताओ रेडियस ज्यादा किसकी है? 25 वाले की, तो 25 सेंटीमीटर वाले गोले पे चार्ज 20 वाले गोले के चार्ज से ज्यादा होगा। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी। बताओ क्लियर है कि नहीं है बेटा?
उल्टा हो गया, उल्टा कैसे बेटा, उल्टा कैसे? सी, क्या बी होगा? बी कैसे होगा? अगर आर बढ़ाएंगे, अगर आर बड़ा होगा, यानी आर जो धारिता है डायरेक्ट प्रोपोर्शनल आर होता है, अगर आर बड़ा होगा तो सी बड़ा होगा, और सी बड़ा होगा तो उस पर चार्ज भी बड़ा होगा, यानी चार्ज भी ज्यादा होगा, चार्ज भी ज्यादा होगा। सही है बेटा, सी ही आएगा, सी ही आएगा, ओके, सी ही आएगा बेटा। चलो कोई बात नहीं, आगे आ जाओ। लॉस ऑफ एनर्जी, भाई साहब देखो मैं एक चीज आपको क्लियर कर दूं, जो लॉस ऑफ एनर्जी का कोई बच्चा सोच रहा होगा कि जो एनर्जी लॉस हो रहा है उसका पेपर में कोई सवाल बन जाएगा, भाई ऐसा कतई नहीं है। पेपर में सवाल का सपना देखना बंद करो। तुम्हें फॉर्मूला याद होता तो अच्छी बात है, नहीं होता तो रोना रोने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं, बस केवल और केवल अपने सेटिस्फिकेशन के लिए, अपनी संतुष्टि के लिए, और बाकी कुछ भी नहीं है। तो एनर्जी लॉस यू बराबर यहाँ पे एक बटा दो लगाओ और ऊपर Capacitance का मल्टीप्लाई करो, मतलब ऊपर मल्टीप्लाई करना, नीचे उनका डिफरेंस आएगा, मतलब आपका C one plus C two, ठीक है, एक बटा दो ऊपर गुणा हो गया, नीचे टोटल हो गया, सॉरी ऐसा ही है, कुछ भी नहीं है, है ना, एक बटा दो ऊपर गुणा नीचे टोटल, यहाँ पे पोटेंशियल का डिफरेंस लगा दो V one minus V two का होल स्क्वायर। तो थोड़ा सा टिपिकल पड़ता है, याद नहीं रहता कई बार फॉर्मूला, है ना, थोड़ा सा ध्यान रखना। ये आपका ऊपर गुणा हो गया, नीचे टोटल, यहाँ पे डिफरेंस आ गया V one minus V two का होल स्क्वायर। तो थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन आपको लगता है कि यहाँ पे पेपर में कोई सवाल आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ज्यादा टेंशन लेने की आपको जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो एक बटा दो सी वन सी टू बटा C one plus C two V one minus V two का होल स्क्वायर। किसी बच्चे को कोई डाउट यहां से नहीं होना चाहिए। फिर अपन सुपर नोट पे चलते हैं, किसी बच्चे को कोई डाउट यहाँ पे नहीं होना चाहिए, जल्दी बताओ। यहां तक फॉर्मूला याद हो जाएगा क्या, एक बटा दो सी वन सी टू बटा C one plus C two V one minus V two का होल स्क्वायर, ठीक है बेटा। एक चीज मुझे बताओ, एक चीज मुझे बताओ, अगर if V one equal to V two, अगर दोनों गोलों पे, दोनों स्पेयर पे अगर we one और we to और अगर वी वन वी टू बराबर हैं तो वायर कनेक्ट करने पे एनर्जी लॉस कितना होगा, एनर्जी लॉस कितना होगा, ईमानदारी से बताओ, जल्दी से बताओ यार, कमेंट करो फटाफट। अगर दोनों का पोटेंशियल बराबर है तो एनर्जी लॉस कितना होगा बेटा, एनर्जी लॉस कब होगा, कितना होगा, कब नहीं कितना होगा, ये बताओ। आप मुझे एक बात बताओ यार, जब पोटे आपको हंसी आ रही होगी क्या सवाल बना दिया, लेकिन बिल्कुल बुद्धू सवाल है, लेकिन अच्छा सवाल है। क्या यार, अगर पोटेंशियल बराबर है यानी पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं है तो क्या चार्ज का लेन देन होगा? नहीं। अगर चार्ज का लेन देन नहीं होगा, चार्ज का लेन देन नहीं होगा तो लॉस किसका होगा? एनर्जी लॉस भी नहीं होगा। और वैसे भी अगर आपको याद करना है तो मैं याद करा देता हूं आपको, ऊपर गुणा नीचे टोटल, कोई दिक्कत नहीं है जी। इधर V1 one minus V two का होल स्क्वायर, अगर V1 V2 बराबर है तो ये अंतर जीरो हो गया भाई, अंतर जीरो हो गया तो गुणा में जीरो है तो पूरी वैल्यू जीरो हो गई, ठीक है, पूरा का पूरा वैल्यू जीरो हो गया बेटा। <laughs> चलो आगे आ जाओ, क्वेश्चन आ गया बेटा आपकी स्क्रीन पर, जबरदस्त वाला एक क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस में आ गया, जबरदस्त कॉन्सेप्ट के साथ। शाबाश, चले आगे बेटा। ओके चलो सवाल पे बताओ फटाफट से, जब दो आवेशित चालकों पर परस्पर स्पर्श कराया जाता है तो, ओहो गुरुजी अभी सवाल तो किया लेकिन याद नहीं रहा हमारे को, अभी सवाल तो किया लेकिन याद नहीं रहा, अभी बताया नहीं था। एनर्जी, अरे मेरे भाई एनर्जी का लॉस होगा, आधी एनर्जी गई, खत्म, फिनिश, आधी। लेकिन charge before connection after connection conservation, यानी कंजर्व्ड रहेगा। कौन? Charge. Option B will be right answer. Charge क्या रहेगा बेटा? कंजर्व्ड रहेगा, आवेश सुरक्षित रहेगा। ओके यस सर। चलो आगे एक और एग्जांपल आपका, जल्दी सॉल्व करो बेटा, एक एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट को। यस, शाबाश शाबाश शाबाश। दो आवेशित चालक जिनकी धारिताएं क्रम से दो माइक्रोफेरड है, पांच माइक्रोफेरड है, विभव क्रम से दो वोल्ट और दस वोल्ट है, दोनों चालकों को किसी तार से जोड़ने पर उत्पन्न आवेशों में अनुपात, आवेशों का अनुपात, बड़ा गजब लॉजिक बना दिया यार इसने तो। इंग्लिश में क्या बोला है देखो, वी और वी बाई टू है, कंफ्यूज मत होना। यहाँ पे दो वोल्ट है और यहाँ पे दस वोल्ट है। यहाँ पे इसने दो और दस, एक बटा पांच, टू सी और सी। ये सवाल मुझे गड़बड़ नजर नहीं आ रहा, ये इंग्लिश में सवाल पूरा ही गड़बड़ नजर नहीं आ रहा आपको? इंग्लिश वाला सवाल पूरा ही गड़बड़ नजर नहीं आ रहा?
बताओ, सवाल पूरा ही गड़बड़ नजर आ रहा मुझे तो, ये इंग्लिश वाला तो ये तो अलग ही सवाल आ गया। वी वी बाई टू कैसे हो सकता है, ये दो वोल्ट है, ये दस वोल्ट है, तो भाई इसके लिए माफी चाहते हैं। वैसे मैंने आपको अभी कॉन्सेप्ट दिया था बेटा, जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो किसके अनुपात में होगा। दो आवेशित चालक जिनकी धारिता ये है, विभव दो वोल्ट और दस वोल्ट है, दोनों चालकों को किसी तार से जोड़ने पे, देखो आपको कंफ्यूज बहुत तगड़े लेवल पे किया गया है। पहले पोटेंशियल क्या था, दो वोल्ट और दस वोल्ट। मैं याद दिलाऊंगा बेटा आपको, जरा गौर से देखना क्योंकि बहुत तगड़े लेवल पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। पहले पोटेंशियल क्या था बेटा, V one V two, V one और क्या था वी टू, लेकिन बाद में पोटेंशियल आपका क्या हो जाएगा वी। तो यहाँ पे ये कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। जब वायर से कनेक्ट करेंगे तो वी सेम हो जाएगा, और अगर वी सेम होगा तो बेटा चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन Capacitance के अनुपात में होता है। सी वन कितना है, दो माइक्रो, माइक्रो बोले तो माइनस का छः, और ये आपका पांच माइक्रो, माइक्रो बोले तो माइनस का छः, कट गया बेटा। तो क्यू वन बटा क्यू टू बराबर दो बटा पाँच, दो बटा पाँच कहाँ पे आया, दो बटा पाँच तो उनका ऑप्शन में ही नहीं है, ये गलत है आपके ऑप्शन, मतलब ये लैंग्वेज भी आपका गलत था, ये, ये नीचे वाला क्वेश्चन है ना, ये पूरा ही गलत हो गया आपका, दो अनुपात पांच आ रहा है। ठीक है, यही आया क्या बेटा, एक बार क्रॉस चेक तो करो, कहीं मैंने गड़बड़ किया हो, आप क्रॉस चेक तो करो, हैं, आप क्रॉस चेक तो करो बेटा। यहाँ पे ऊर्जा का अनुपात पूछ रहा है, यहाँ पे एनर्जी का रेशियो पूछ रहा है, और यहाँ पे चार्ज का रेशियो है, है ना। तो अपने ऊपर वाले को चार्ज वाला अनुपात निकाला बेटा, दो पा-, दो बटा पांच ही आ रहा है ना। चलो बढ़िया बढ़िया, अगले सवाल पे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। उसने एनर्जी बोला है, हाँ हाँ उसने एनर्जी बोला है। अगला सवाल आपका, एक समांतर प्लेट संधारित्र की एक बैटरी से आवेशित करके बैटरी का संबंध उससे, ओ बैटरी, पीछे बैटरी आया था, बैटरी कनेक्टेड था, नोटिस करो छोटी छोटी चीजें। बैटरी का संबंध विच्छेद, बैटरी को अलग कर दिया गया है। फिर क्या किया आपने, फिर आपने प्लेटों को थोड़ा दूर कर दिया। पहले आपने कैपेसिटर को बैटरी से जोड़ा, कैपेसिटर को बैटरी से जोड़ा, फिर आपने इसको चार्ज किया और चार्ज करने के बाद में कैपेसिटर की प्लेटों को थोड़ा दूर कर दिया। C बराबर ए एप्सिलॉन नॉट बटा डी, अगर प्लेटों के बीच की दूरी बढ़ाएंगे तो C घटेगा, तो प्लेटों पर आवेश बढ़ जाएगा। बैटरी को हटा दिया ना, क्योंकि बैटरी अगर कनेक्ट होता तो चार्ज का कुछ सवाल बच सकता था, लेकिन बैटरी तो हटा दिया। प्लेटों के मध्य वोल्टता कम होगी, वोल्टता कम होगी। हम्म, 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 हम्म।
वोल्टता कम होगी, वोल्टता कम कैसे होगी? बैटरी तो आपने हटा दी, खत्म। दूसरा, धारिता बढ़ जाएगी, धारिता तो घट रही है तो सी भी नहीं। धारित्र में स्थित विद्युत ऊर्जा बढ़ जाएगी, विद्युत ऊर्जा बढ़ जाएगी। विद्युत ऊर्जा कैसे बढ़ जाएगी? Q बराबर क्यू स्क्वायर बटा टू सी। आवेश तो चेंज नहीं हुआ, हाँ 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 हाँ, धारिता घटी तो ऊर्जा बढ़ी। ओके ओके भाई साहब, क्या बाप बनाया है इसने तो, है ना। सच में यार, सच में दिमाग घूम गया भाई। सर जी दूसरा फॉर्मूला काम में लो ऊर्जा का, हम तो उससे नहीं मानेंगे। एक बटा दो सी वी स्क्वायर ले लेते हैं ना, तो सी यहाँ पे घटेगा, फिर वी, वी आपका क्या है, वी बैटरी कनेक्ट नहीं है, बैटरी वोल्टेज कम होगा, वोल्टेज बढ़ेगा, वोल्टेज अनुपात में बढ़ गया, अगर वोल्टेज उसी अनुपात में बढ़ गया, लेकिन बैटरी को उसने हटा दिया ना, एक ही कंडीशन वेरीफाई हो रही है, बैटरी को तो हटा दिया गया, पोटेंशियल क्यू समानुपाती वी, चार्ज तो बढ़ नहीं रहा, पोटेंशियल कैसे बढ़ेगा? ये एक ही कंडीशन वैलिड हो रही है इसके लिए, ये कंडीशन वैलिड नहीं हो रही है। धारिता घटने पे ऊर्जा घटनी चाहिए, है ना, इसके बेसिस पे, लेकिन यहाँ पे वी के बारे में बात किया गया है। दूसरा बेटा एक बटा दो क्यू वी, वी के बारे में भी यहाँ पे बात नहीं किया गया, क्यू के बारे में भी बात नहीं किया गया, ये दोनों फॉर्मूले वैलिड नहीं हो रहे इसके लिए, ये केवल एक ही फॉर्मूला वैलिड हो रहा है डी ऑप्शन के लिए। बहुत बड़े लेवल पे मेकअप हो गया इसका तो, बहुत बड़े लेवल पे, ठीक है, यस सर, ओके। चलो आगे आ जाओ बेटा, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट बेटा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ला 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 ला। बैटरी हटा दिया ना बेटा, बैटरी कनेक्ट नहीं है इसलिए बैटरी को हटा दिया ना आपने। संधारित्र की प्लेटों के बीच पराविद्युत पदार्थ रखने पे धारिता, विभव और स्थितिज ऊर्जा, बड़ा खतरनाक लेवल पे सवाल बनाया गया है। संधारित्र की प्लेटों के बीच में आपने क्या रखा? पराविद्युत पदार्थ रखा। बेटा इसको समझना जरा ढंग से समझना बहुत अच्छे से। अगर पराविद्युत पदार्थ रखेंगे तो बेटा वी एम बराबर वी बटा के, दूसरा कौन सा है? ऊर्जा और धारिता, सी एम बराबर सी के।
तो भाई साहब पराविद्युत पदार्थ रखने पे सबसे पहले कौन आया? Capacitance. सबसे पहले कौन आया? Capacitance आया ना, तो Capacitance तो भाई साहब बढ़ जाएगा, Capacitance तो बढ़ जाएगा, है ना। ये दोनों तो गलत हो गए। अब इसको चेक करते हैं, अगर Capacitance बढ़ता है पराविद्युतांक रखने पे, अगर पराविद्युतांक रखेंगे तो पोटेंशियल घटेगा, विभव घटेगा, तो गलत हो गया, तो ये आपका कमी सही है, पहला ऑप्शन। और रही बात ऊर्जा की, तो ऊर्जा में भी कमी हो जाएगी क्योंकि पोटेंशियल घटेगा और Capacitance बढ़ेगा तो ऊर्जा भी घटेगी। फॉर्मूला रख के देखना कोई सा भी, चाहे आप क्यू स्क्वायर बटा टू सी रख के देख लेना या आप एक बटा दो सी वी स्क्वायर रख के देख लेना, ठीक है। तो ये आपका कॉन्सेप्ट आ जाएगा। पहला ऑप्शन बहुत तगड़ा सवाल है, बहुत गजब का क्वेश्चन है, पहला सवाल। क्लियर बेटा? ठीक है, क्लियर है बेटा? आगे आगे चले, अगले सवाल पे देखो, अगले सवाल पे देखो, अगले सवाल पे आ जाओ बेटा फटाफट से, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। खाना नहीं खाए हो अभी? अरे यार कोई नहीं बेटा, अभी छोड़ देंगे, टेंशन नहीं लो, क्वेश्चन पूरे हो जाए फिर छोड़ देंगे, टेंशन मतलब टाइम देंगे आपको। दो संधारित्र जिनकी धारिताएं सी वन व सी टू है, मैंने खाना खाया है नहीं? दो संधारित्र जिनकी धारिताएं सी वन व सी टू को विभव वी वन और वी टू तक आवेशित किया जाता है, उन्हें समांतर क्रम में जोड़ने पे ऊर्जा का आदान प्रदान नहीं होगा यदि, अच्छा ऊर्जा का आदान प्रदान नहीं होगा। <laughs> जल्दी बताओ बेटा, जल्दी बताओ। एनर्जी का ट्रांसमिशन नहीं होगा, अरे इसमें तो हलवा है, जल्दी से बताओ। चार्ज का ट्रांसफर कब नहीं होगा? जब इसका पोटेंशियल भी इसका पोटेंशियल भी, यानी V1 V2 बराबर हो जाएंगे। इसको तो सारे बच्चे सॉल्व करने चाहिए ना, और धमाके से आंसर आना चाहिए बहुत बड़े लेवल पे, ठीक है। यस सर, चलो आगे आ जाओ फिर अगले सवाल पे। अगला सवाल क्या है देखते हैं जरा। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता निर्भर करती है, डिपेंड करती है, parallel plate capacitor A epsilon naught बटा डी, प्लेटों की मध्य की दूरी पे, मोटाई पे, प्लेटों की मोटाई पे, धातु के प्रकार पे, मोटाई पे, विभवांतर पे, केवल एक ही ऑप्शन है, प्लेटों के बीच की दूरी है डी, केवल डी ऑप्शन, एक ही ऑप्शन है बेटा, डी ऑप्शन, एक ही ऑप्शन है, डी ऑप्शन, केवल प्लेटों के बीच की दूरी पे डिपेंड कर रही है बेटा, ठीक है, यस। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए फटाफट से।
एक गोलीय संधारित्र के गोलाकारों की त्रिज्या क्रम से 12 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर है, उनके बीच माध्यम का परावैद्युतांक परावैद्युतांक डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट 6, तो धारिता कितनी हो जाएगी? ये तो बड़ा गजब सवाल है यार, क्या सवाल बनाया इसने, क्या सवाल पाया है। कौन है बेटा? कल मैंने फॉर्मूला याद करवाया था, याद है? हाँ, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ऊपर गुणा नीचे अंतर, याद आया ना? बस उसी से लपेटना है, उसी से फोड़ना है। <laughs> देखो सी बराबर अगर मैं कहूँ यहाँ पे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के परावैद्युतांक, ऊपर त्रिज्याओं का गुणा और नीचे उनका अंतर, ज्यादा में से कम को घटाना है, तो सी बराबर के का वैल्यू कितना है बेटा? छह, और ये बेटा बट्टे में आएगा one upon four pi epsilon, direct नीचे लेके आऊंगा तो मैं डायरेक्ट इसका वैल्यू रखूंगा नौ गुणा दस की घात नौ, ऊपर त्रिज्याओं का गुणा है बारह और नौ, बारह और नौ सेंटीमीटर में, मीटर में बदलेंगे, माइनस का दो, माइनस का दो, माइनस का चार, बटा अंतर बेटा बारह में से नौ गया तो तीन, तो तीन गुणा दस की घात माइनस का दो, तो माइनस का दो से माइनस का दो कटेगा, माइनस का दो बच जाएगा, ठीक है, ओके। और कुछ कट रहा है बेटा? और तो तीन दूनी छः, नौ से नौ कटेगा बेटा, सी बराबर क्या आ जाएगा? सी बराबर हो जाएगा बेटा बारह दूना चौबीस, बारह दूना चौबीस, और ये ऊपर आके नौ प्लस का और माइनस का दो, तो माइनस का ग्यारह हो गया। देखो देखिए चौबीस, ये तो पीको में बदल दिया, तो बेटा पीको के लिए आपको करना पड़ेगा दो सौ चालीस और माइनस ग्यारह, यहाँ पे जीरो लगा दिया तो पावर में माइनस में बारह हो गया, तो या तो ये तो गजब लेवल पे मेकअप किया इसने तो यार, पीको फेरड दो सौ चालीस पीको फेरड, बहुत बड़े लेवल पे मेकअप किया गया है, बहुत बड़े लेवल पे मेकअप किया गया है, ठीक है, बहुत अच्छा आपका यहाँ पे। अरे दो सौ चालीस नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, दो सौ चालीस तो ऊपर है ना। <laughs> एक मिनट बेटा, कहाँ पे गोला लगा दिया है, है ना, दो सौ चालीस तो ऊपर है, ऑप्शन ए दो सौ चालीस पीको फेरड, ऑप्शन ए है ना, गड़बड़ क्लिक हो गया ना। हाँ चलो आगे आ जाओ बेटा अगले सवाल पे। अगला सवाल क्या है, अगला सवाल आपका क्या है, देखिए जरा ध्यान से, बहुत ही बढ़िया सवाल आपका। मेरे लिए तो चाय आ गई है बेटा, तुम्हारा पता नहीं है। <laughs> मेरे लिए तो चाय आ गई है, क्योंकि मेरी चाय का टाइम होता है ग्यारह बजे, क्लास फ्री होती है, आज बीस मिनट लेट आई है। अगला सवाल, एक सी धारिता वाले धारित्र पर आवेश क्यू है, संचित ऊर्जा डब्ल्यू, यदि उसका आवेश बढ़ा के दुगना कर दिया जाए, आवेश और सी, तो कौन सा फॉर्मूला काम में लेना चाहिए? क्यू स्क्वायर बटा टू सी लेना चाहिए, क्योंकि इसमें आवेश भी आ गया और सी भी आ गया। सर ए, ये क्यों नहीं ले रहे हैं? एक बटा दो सी वी स्क्वायर, वी की बात नहीं हो रही है सवाल में, तो जिसकी बात नहीं हो रही है उसको नहीं ले सकते। अब आवेश को कितना करोगे आप? दुगना। अगर दो का स्क्वायर कितना होगा? चार गुना। तो ऊर्जा कितना गुना होगी? चार गुना होगी, ऑप्शन सी बेटा, है ना। जिसकी बात होगी ना उसी का फॉर्मूला यूज किया जाएगा। तुम मर्जी करो ये फॉर्मूला लगा लो सर। भाई यहाँ पे विभव के बारे में, पोटेंशियल के बारे में सवाल में बताया ही नहीं गया, तो उसका यूज करके क्या करोगे। अगला सवाल, अगला सवाल देखिए बेटा, अगला सवाल देखिए। किसी समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के मध्य वायु भरी हुई है, यदि धारिता सौ <laughs> अरे भाई चश्मा लगा रखा है कि नहीं लगा रखा? इधर बापू बनाया गया Capacitance का, है ना, माइक्रो माइक्रो, ठीक है। प्लेटों के बीच की दूरी दुगनी, distance between two plates double, and dielectric constant परावैद्युतांक, भरने पे ये Capacitance हो जाता है। अब देखो सीधा सीधा बता दिया, तो परावैद्युतांक कितना होगा? तो बड़ा आसान सवाल है यार, कल निकालना नहीं बताया था। सी एम बराबर सी के, तो के बराबर सी एम बटा सी, कल बताया तो था आपको यार। एज it छाप दो यार, अब इतना कॉन्सेप्ट बताने के बाद भी तुम सवाल नहीं करोगे ना, सच में बेटा फिर शर्म आएगी आपको अपने आप पे, खुद पे यार। इस तरीके से कॉन्सेप्ट बता दो, फिर प्रैक्टिस कराओ, फिर भी आपको नहीं आए तो फिर कोई दुनिया की ताकत नहीं है जो आपका सिलेक्शन करवा दे बेटा, जब तक आप खुद नहीं चाहोगे। सी एम कितना है बेटा? ये रहा एम में चालीस गुना दस की घात माइनस का बारह, और ये कितना है <laughs> दस micro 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 minus का छह माइनस का छह माइनस का बारह, है ना। तो इसको उड़ा दो और ये जीरो से जीरो कट गया। क्या कैलकुलेशन है भैया, क्या कैलकुलेशन है, कहाँ है? चार पॉइंट दो आ रहा है इसमें तो, तो बेइज्जती कर दी हमारी यार, घोर बेइज्जती कर दी। लेकिन एक चीज और है इसमें, दिक्कत और हो रही है, प्लेटों के बीच की दूरी दुगनी भी तो किया है ना। चलो के का वैल्यू तो आप कितना हो गया, चार आ गया। अच्छा अच्छा, तो सी बराबर ए एप्सिलॉन नोट बट्टा डी और ये आपका के है ना। तो के का वैल्यू तो चार रख दिया और प्लेटों के बीच की दूरी आधी, तो दो ऊपर चला गया, तो चार गुणा दो यानी आठ, आठ आंसर आ जाएगा। सी प्लेटों के बीच की दूरी वाली बात तो हमने नोटिस ही नहीं की, हम तो उसको भूल ही गए, हम तो केवल इसी में लगे रहे, है ना। कोई बात नहीं है, आठ आंसर आ गया बेटा, ठीक है, आठ आंसर आ गया बेटा, सी, बिल्कुल बेटा सी करेक्ट आंसर। ये वाला सवाल, ये वाला सवाल आपकी स्क्रीन पर बेटा, देखिए जरा।
आवेशित संधारित्र की प्लेटों के बीच स्थित एक आवेशित कण पर एफ बल लग रहा है। यदि संधारित्र की एक प्लेट को हटा लें, अरे वाह, तो लगने वाला बल, अरे मजा आएगा मेरे भाई। प्लेटों के बीच में विद्युत क्षेत्र याद है कि कितना होता है? कल याद करवाया था, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। अगर आप एक प्लेट को हटा लेंगे तो एक प्लेट बचेगी, तो एक प्लेट का विद्युत क्षेत्र कितना होगा? Sigma upon two epsilon naught. यानी विद्युत क्षेत्र आधा हो गया तो E बराबर F बटा Q, F बराबर क्या होगा? क्यू ई। अगर E आधा हो गया तो F भी आधा होगा, अगर विद्युत क्षेत्र आधा तो F भी आधा होगा। Option B will be right answer. Option B को आपको राइट ऑप्शन के रूप में क्लिक करना। बहुत जबरदस्त सवाल है, टॉप क्वेश्चन है, टॉप लेवल का क्वेश्चन बेटा आपकी स्क्रीन पर, ठीक है, यस। और ये सवाल आपका होमवर्क के लिए रखा हूं बेटा, ये सवाल आपको होमवर्क के लिए रखा मैंने, ये सवाल आपको सॉल्व करना है और कमेंट में आंसर देना है। स्क्रीनशॉट ले लो, एक सवाल तो ये है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, अभी कमेंट में आंसर देंगे, प्रत्येक बच्चा देगा अगर वो बच्चा अपने आप को कनेक्ट करता है मेरी क्लास के साथ में तो। और एक सवाल ये, ये न्यूमेरिकल है जो आपको कैलकुलेट करके आंसर देना है, क्योंकि खुद को भी तो करना पड़ेगा ना कुछ तो। तो ये क्वेश्चन आपका सोल्व करना है बेटा, ये नहीं कि टीचर नहीं बताया तो हम तो गए, पेपर टीचर देने नहीं जाएगा। कुछ बच्चे ऐसा करते हैं कि जो पढ़ा दूं वो ठीक है, जो आपके लिए छोड़ूं वो फिर ऊपर वाले के लिए छोड़ के निकल जाते। नहीं बेटा, इससे पेपर नहीं निकलेगा। ये आपको न्यूमेरिकल सोल्व करना है और ये कॉन्सेप्ट सोल्व करना, दोनों के आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देने हैं, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच। जिन बच्चों ने क्लास को लाइक नहीं किया, लाइक करें। कल नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, इलेक्ट्रिक करंट, और बहुत गजब टॉपिक होने वाला है, धमाकेदार टॉपिक होने वाला है इलेक्ट्रिक करंट। कल नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया, लाइक करें। नए बच्चे जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि आपको क्लास का नोटिफिकेशन तुरंत से मिल सके बेटा। Thank you so much, love you all, bye bye, जय हिंद बेटा।